जी, सभी दर्शकों को नमस्कार। और इसमें देखिए, मुझे लग रहा था अब तक कि uddhav thackeray इसमें थोड़ा सा सेफ थे, लेकिन जो ये नया मामला खुला है, और देखिए इसमें कितना क्विकली चीजें अनफोल्ड हुई हैं।
हम्म।
सोमवार को ही देवेंद्र फडणवीस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और उन्होंने कहा था कि बीएमसी का कोविड सेंटर का घोटाला बहुत बड़ा घोटाला है, और उन्होंने इसका अमाउंट बताया था 12,500 करोड़ रुपए का घोटाला हुआ।
जी, एक्सप्लेन कीजिए। हम्म। अरे वाह!
और देखिए सोमवार को वो कहते हैं और आज छापेमारी शुरू हो जाती है। 12,500 करोड़ टोटल। अभी बताऊंगा ना मैं क्यों है इतना बड़ा घोटाला। इतना बड़ा घोटाला इसलिए है कि 10 जंबो हॉस्पिटल अस्पताल बनाए गए थे, जिसमें कई कई हजार आईसीयू बेड्स लगाए गए थे।
अच्छा।
आपको याद होगा कि कोविड जब शुरुआत हुआ था, फर्स्ट लॉकडाउन हुआ था, सबसे ज्यादा बुरी हालत बॉम्बे की थी। और लोगों का यह कहना था क्योंकि बॉम्बे से, बॉम्बे में विदेश से बहुत लोग आते हैं, थोड़ी बड़ी हमारी इकोनॉमिकल कैपिटल है हमारी, तो उसलिए वहां से शुरुआत हुई थी।
हम्म, हम्म।
और ये जो घोटाला, ये 12,000 करोड़ का तो अभी मतलब इस हिसाब से कह रहे हैं कि टोटल इसमें जो अनियमितताएं हुई हैं, जो सेल परचेज दिखाई गई है, सीएजी की रिपोर्ट आई है, तो लगभग एक साल से चल रही थी, सीएजी की रिपोर्ट आई है कि इसमें इस तरह की अनियमितताएं हुई हैं।
हम्म।
देखिए इसमें क्या-क्या हुआ। 23 जून को कहा, 23 जून को uddhav thackeray एक मीटिंग लेते हैं, 23 जून 2020 को बैठक लेते हैं कि साहब कोविड की स्थिति बहुत खराब है और मुंबई में हालत खराब है।
ठीक। हम्म, हम्म।
ब-, जून का मतलब क्या था, मार्च में कोविड शुरू हो गया था, मार्च अप्रैल मई, ये लगे, लग, लगभग ढाई तीन महीना हो चुका था कोविड चलते हुए और पूरी पीक पे था उस समय कोविड।
भाई। अच्छा। हम्म, हम्म।
तो इन्होंने 23 को मीटिंग की, 24 तारीख को एक कंपनी बनती है और 25 तारीख को उसे ठेका मिल जाता है कि 10,000 बेड का आप, आप वो बनाओ।
हम्म। अरे!
आप समझिए, सीएजी ने साफ ये कहा है कि जो इनकी टाइमिंग है, किरीट सोमाया ने बाकायदा इसके दस्तावेज उपलब्ध कराए थे। ये पिछले साल ही शुरू हो गया था मामला। किरीट सोमाया ने इसके दस्तावेज उपलब्ध कराए थे, उन्होंने ईडी को भी भेजे थे और पुलिस में भी उन्होंने कंप्लेंट दर्ज कराने की कोशिश की थी।
हम्म।
लेकिन उस समय तक क्या था कि थोड़ी सी सरकार uddhav thackeray की चल रही थी, ये कोई सुन नहीं रहा था यहाँ पे, हालत इस समय खराब थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो किरीट सोमाया लगातार बोल रहे थे इस मामले को लेकर, मोहित काम्बोज, कई और नेता हैं, उन लोगों ने, फडणवीस ने भी ये बातें कही थी। लेकिन अब सीएजी की रिपोर्ट जो इसमें आई है उसमें ये घोटाला इतना बड़ा बन के सामने आया है। और आप तो जानते होंगे कि जो बीएमसी है, बीएमसी का जो सालाना बजट है वो पचास पचास हजार करोड़ रुपए का है, जो कई स्टेट से ज्यादा है।
हम्म।
इसमें ये हुआ था। और मेरा ये मानना है कि वो जो कोविड में लोग मरे हैं ना, और ये जो घोटाला हुआ है, इन सब की बद्दुआ लगी uddhav thackeray को।
हम्म। हम्म। हम्म।
uddhav thackeray उस कोविड के दौरान ही बेड पर लेटे इन्होंने पीठ का ऑपरेशन करवाया था, इनका ऑपरेशन हुआ लंबे समय तक और लगभग दो साल तक ये जो सीएम ऑफिस है वहां पर नहीं गए थे।
हम्म।
ये बात तो शरद पवार ने अपनी किताब में लिखी है।
हाँ।
उन्होंने कहा है कि दो साल तक दफ्तर ही नहीं गए बीमारी का बहाना लेकर।
हाँ हाँ हाँ।
और शरद पवार ने यह भी कहा था कि uddhav thackeray को अगर आप इतने अस्वस्थ थे तो किसी दूसरे को कार्यभार सौंप देते कि भाई मेरी जगह ये है, एक्टिंग सीएम ये है, या अपना बेटा है आदित्य ठाकरे वो दफ्तर जाएगा, मैं घर से ही अपना कामकाज देखूंगा।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो उन्होंने ये भी नहीं किया उन्होंने।
हाँ, ये भी सही है।
तो ये जो घोटाला है इसके लिए तो बीजेपी वाले बहुत लंबे समय से लगे हुए थे और मुझे लगता है कि ये इसकी टाइमिंग एकदम परफेक्ट चुनी इन्होंने।
हम्म।
तेईस तारीख की जो विपक्ष की बैठक है, uddhav thackeray ही थे जो इसमें पाक साफ दामन लेके आ रहे थे अपना, बाकी तो सबका पता ही है।
हम्म।
mamata banerjee, केसीआर, जो केसीआर तो खैरान ही रहे हैं, सबके पीछे ईडी लगी हुई है।
बाकी
और अभी हमारी दो दिन पहले बात हुई थी, रही सही बात है जो NITISH KUMAR शासन बाबू बन गए हैं, वो तो सोलह सौ करोड़ का तो वहां पे आ गया है।
हम्म हम्म। हाँ। हाँ।
बताइए, एम्बुलेंस में सोलह सौ करोड़ का हो गया तो साढ़े बारह हजार करोड़ का दस जंबो हॉस्पिटल बनाने में क्यों नहीं हो सकता?
एम्बुलेंस में।
समझिए ना।
हम्म, ये भी ठीक, ये भी ठीक।
और उस समय क्या था, उस समय स्थिति ये थी कि अगर आपको पीपीई किट खरीदनी है, उस समय इंडिया में नहीं बन रही थी पीपीई किट, ये पिछ, ये पिछले दो साल में ही यहाँ पे पीपीई किट बनने लगी है।
हम्म। हम्म हम्म।
इन्होंने कहा कि पीपीई किट भले दस रुपए की मिलती हो, बाहर से सौ रुपए की लिख दी उसको। यही तो सीएजी की रिपोर्ट में जब ऑडिट हुआ है, यही तो चीजें सामने आई हैं।
हम्म। ये
और उनकी टाइमिंग सबसे बड़ी बात वही है कि तेईस को बैठक, चौबीस को आ, फैसला के हम इतने बेड वाला अस्पताल बनाएंगे और पच्चीस को एक कंपनी को ठेका दे दिया।
हम्म।
और जिस कंपनी को ठेका दिया गया उसका मेडिकल लाइन में कोई एक्सपीरियंस ही नहीं है।
गजब।
आप किसी को अगर हॉस्पिटल बनाने का टेम्परेरी कि भाई एक बहुत बड़ा कोई शेड है जिसमें दस हजार बेड लगाए जा सकते हैं, तो आप उसी कंपनी को तो वहां का ठेका देंगे जिसके पास इस काम को करने का एक्सपीरियंस है, जो हॉस्पिटल में हॉस्पिटैलिटी उपलब्ध कराती है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
एक बिल्कुल आप किसी को कह देंगे कि टेंट टेंट लगाने वाले को, तंबू लगाने वाले को कि यहाँ बिस्तर लगा दे, ऐसे ही, और उस पर कोविड के पेशेंट लेटा दिए जाएंगे।
हम्म।
तो ये इस तरह की अनियमितताएं इस मामले में सामने आई हैं।
हम्म।
और इसमें न सिर्फ uddhav thackeray के करीबियों पर, बल्कि जो इनका बेटा है ना आदित्य ठाकरे, उसके भी कई यार दोस्त हैं, उनके यहाँ पर भी आज छापा पड़ा है।
अच्छा।
संजय राउत के भी कुछ जानने वालों के यहाँ छापा पड़ा है। लगभग मेरे जो जानकारी है, जो मैंने पढ़ी थी लास्ट खबर वहां की अपडेट आई थी, सोलह जगह पर ईडी ने आज रेड की है।
हाँ हाँ। हाँ।
इसमें ये धूर्तता देखिए आप इनकी। अभी ये संडे में गए थे श्री गंगानगर।
जी। हाँ।
श्री गंगानगर जो राजस्थान का जिला है वो पंजाब के बॉर्डर से मिला हुआ है, वहां पे पंजाबी लैंग्वेज भी काफी बोली जाती है। तो इन्होंने पहली मीटिंग वहां इसलिए रखवाई कि जो भीड़ जुटानी होगी वो पंजाब से आ जाएगी सारी।
हम्म हम्म। हम्म।
पंजाब में सरकार है, वहां बल्ले बल्ले है, हर विधायक से कह दो कि आपको पांच पांच बस भिजवानी है, वो भिजवा देगा।
हाँ ठीक है। हाँ ठीक।
तो श्री गंगानगर में इन्होंने मीटिंग रखी।
हम्म, ठीक है।
के शुरू होने से एक घंटा पहले भी एक घटना हुई कि कुछ वहां पे कार्यकर्ता किसी पार्टी के पहुंच गए और इनकी सारी कुर-, खाली कुर्सियां उठा उठा के फेंक दी वहां पे।
अच्छा। हम्म।
उसमें क्या हुआ था कि उसमें बीजेपी को इन्होंने टारगेट किया था।
हाँ।
ये बीजेपी वाले आए थे कि बीजेपी के युवा मोर्चे के कार्यकर्ता आए थे और जिससे कि हम यहाँ पर मीटिंग ना कर सकें, तो हमारी इस मीटिंग में रंग में भंग करने के लिए उन्होंने इस तरह की हरकत की।
अच्छा। हम्म।
फिर पुलिस वुलिस आई और वो सब भाग गए लड़के।
हम्म, हम्म।
अब इन्होंने कहा है कि कांग्रेस वालों ने हमारे काफिले पर हमला किया लाठी डंडे लेकर। ये तो बिल्कुल फेक news है, कोई हमला वमला नहीं हुआ। केवल वो ये दिखाना चाहते हैं कि कांग्रेस हमारे से कितनी परेशान है, क्योंकि उन्होंने टारगेट तो वहां रखा था।
अच्छा। हम्म।
बीजेपी को टारगेट रखने से कोई मोटिव हल नहीं हो रहा अब केजरीवाल का। अब वो सीधा कांग्रेस पे अटैक कर रहे हैं।
हाँ, हाँ। हम्म।
अशोक गहलोत को वो जानते हैं कि राहुल गांधी का करीबी है, गांधी परिवार के करीबी हैं, उन्हें अध्यक्ष तक बनाने के लिए सोनिया गांधी तैयार हो गई थी। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा पर सारा पैसा अशोक गहलोत ने लगाया।
बिल्कुल।
तो अरविंद केजरीवाल के जो मन में बात थी वो यही थी कि अब अगर अशोक गहलोत पे राहुल गांधी को डायरेक्ट गाली नहीं दे सकते, क्योंकि मिलने का समय आपने ही मांगा हुआ है, आप अभी वेटिंग में हैं उनसे टाइम मिलने का, चाहे वो तेईस तारीख के बाद मिले या ना मिले वो अलग बात है, शायद नहीं भी मिलेगा।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने अशोक गहलोत को टारगेट किया।
ओके।
ये उ-, उ-, उन्होंने अशोक गहलोत को टारगेट कैसे किया कि अशोक गहलोत ने ऐसी नीच हरकत की है, यही शब्द थे, आप वो वीडियो सुन लेना, कि अशोक गहलोत ने ऐसी नीच हरकत की है कि मैं जिस स्टेडियम में ये कार्यक्रम कर रहा हूं उस स्टेडियम के बाहर जितनी भी रोड उस तरफ आने वाली है सब पर अपने होर्डिंग लगवा दी अशोक गहलोत ने, बड़े बड़े।
हम्म, हम्म। जी, जी, जी। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि मेरे आने से इतना डर रहे हो।
<laughs>
तो वो ये दिखाना चाहते हैं कि कांग्रेस उनसे कितना भयभीत है, कितनी डरी हुई है और कितने बड़े लीडर केजरीवाल इस समय बन चुके हैं।
हाँ। ओके।
और वो तो इसका भी क्रेडिट लेंगे, मैं आपको बता रहा हूं। नीतीश कुमार को हवा नहीं आने देंगे, ये गिद्ध दृष्टि है इस आदमी की।
हम्म।
मैंने अभी अभी LIVE किया इस मुद्दे पे केजरीवाल के, गिद्ध दृष्टि है, जहां भी मौका हो वहीं से, वहीं से चुन लेता है।
अच्छा।
तो देखिए बंगाल वाला तो स्पष्ट है कि ममता बनर्जी ये कह रही हैं, साथ ममता बनर्जी की तो दो ही चिंताएं हैं कि कहीं बीजेपी का राइज उनके लिए फायदेमंद है, वो चाहती है कि बीजेपी और हमारे बीच में झगड़ा रहे, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म, हाँ। हम्म, हम्म।
लेकिन अगर वाम दल और कांग्रेस के पास फिर से वोट, वोटर लौटता है तो आपको पता है कि वो उनके हिस्से से कट के जाएगा। बीजेपी का तो इंटैक्ट है वोटर, तो वो नहीं चाहती कि वहां पे कांग्रेस किसी भी तरीके की अपनी कोई एक्टिविटी रखे।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
और जैसे हम पहले भी हम लोग चर्चा भी करते रहे हैं कि जो सागर दीघी का उपचुनाव हुआ था, 64% के करीब मुसलमान है जहां पर, वो कांग्रेस ने लैंडस्लाइड विक्ट्री वहां पे हासिल की और हवा नहीं आई इन्हें।
ओके। हाँ। हम्म। जी।
तो ममता बनर्जी को लगने लगा है कि जैसे कर्नाटक में अभी मुसलमानों ने एक तरफा वोटिंग किया है,
हम्म।
हम्म।
कांग्रेस के लिए। तो उन्हें लगने लगा है कि अगर कांग्रेस की तरफ मुसलमान लौटने लगा तो फिर mamata banerjee के पास बचता कुछ नहीं है। हिंदू वोट अपने आप ही पोलराइज हो रहे हैं बीजेपी की तरफ, बढ़ ही रहे हैं बीजेपी के।
हम्म।
बीजेपी ने पहले चार अपने विधायक जितवाए, फिर उनके पिछहत्तर विधायक हो गए, पहले उनके चार सांसद थे, अब उनके अट्ठारह सांसद हो गए। तो बीजेपी तो अभी बंगाल में राइज ही कर रही है, आगे ही बढ़ रही है, और बीजेपी तो उससे कहीं पीछे हटती हुई नजर नहीं आती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो mamata banerjee की मेन चिंता यही है। दूसरे, ये जो फोर्सेज वाला मामला है, इसमें एक जिसे कहते हैं ना कि बेइज्जती वाला मामला हुआ है ये।
हम्म। हम्म।
अब केंद्रीय सुरक्षा बल अब भेजने का मतलब क्या है? अमित शाह करवा रहा है चुनाव आपके यहाँ, इसका मतलब और क्या हुआ कि सीआरपीएफ जो है या सीआईएसएफ जो भी फोर्सेस भेजी जाएंगी वो तो सारी होम मिनिस्ट्री की होती हैं।
हाँ, और क्या? भेजा। हम्म।
तो यह प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से, और कलकत्ता की हाई कोर्ट से शुरुआत हुई है ये।
हाँ, हाँ।
कलकत्ता की हाई कोर्ट ने कहा कि भाई आपके बस की नहीं है, हमने आपको देख लिया, हम तीन चार दिन से देख रहे हैं आपने यहाँ क्या करवा रखा है, तो हम आपकी, आप पे बिल्कुल भरोसा नहीं करते हैं और इसलिए अब केंद्रीय सुरक्षा बल यहाँ पे आप बुला लो।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो उन्होंने एक तरह से निर्देश दे दिया कि जाइए और अमित शाह से फोर्स मांग लीजिए।
ये भी ठीक।
अब होम मिनिस्ट्री मांगेगा। अब आज खबर है ये शायद बाईस कंपनियां या कितनी उतनी तो शायद रवाना भी हो चुकी हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट से मना होगी अब तो चुनाव की प्रक्रिया चली रही है, प्रचार चल रहा है इस समय, प्रचार के दौरान भी हिंसा हो सकती है, मतदान के दौरान तो खैर होती ही है।
हम्म। हम्म।
तो अप्रत्यक्ष रूप से mamata banerjee के लिए सबसे बड़ी अपमानजनक बात यह है कि जिस अमित शाह को वो गालियां देती थी, उसी अमित शाह की मदद से उन्हें पंचायत चुनाव करवाने पड़ रहे हैं।
हम्म।
और योगी आदित्यनाथ जो दुगना तिगनी पंचायतें हैं जहां पर पश्चिम बंगाल से, वहां एक पत्ता नहीं खड़कता है पंचायत के चुनाव में, निकाय चुनाव में एक हिंसा कभी नहीं हुई, एक एक आदमी नहीं, किसी भी चुनाव में अब हिंसा नहीं हो रही।
हम्म। हाँ। हम्म।
केवल पश्चिम बंगाल अपवाद के तौर पर बचा हुआ है जहां कोई भी चुनाव हो, पंचायत का हो, विधानसभा का हो, लोकसभा का हो, वहां पे हिंसा होनी होनी है।
हम्म।
तो उस उसके लिए जिम्मेदार कौन है?
हम्म।
चाहे वो राज्य में सरकार कांग्रेस की रही हो, चाहे उससे वाम दल जो रहे हो तीन दशक तक, ये सारे जो गुंडा एलिमेंट हैं ये शिफ्ट हो जाते हैं। आपको तो पता ही है कि जो भी इस तरह के लोग होते हैं, जब सरकारें बदलती हैं वो उसी पार्टी को ज्वाइन करने लगते हैं।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ये सब mamata banerjee के लिए बड़ी अपमानजनक स्थिति है।
हम्म।
वो सबसे बड़ी दिक्कत उनके सामने यही है कि उन्हें अमित शाह से मदद मांगनी पड़ रही है। mamata banerjee ने सबसे पहले डिमांड रखी थी कि कांग्रेस हमारे लिए ये छोड़ दे, उसके बाद अखिलेश यादव बोले थे कि यहाँ पर ना आए।
हाँ।
हालांकि आज किसी अखबार ने इस पर स्टोरी भी चलाई है या किसी यूट्यूबर ने इस पर वीडियो किया है कि अखिलेश समझौता करने जा रहे हैं कांग्रेस से, वो बिल्कुल नहीं करेंगे, ये गलत खबर है, कुछ नहीं समझौता करेंगे वो कांग्रेस से।
हाँ।
कांग्रेस से समझौता करके मिलेगा कुछ नहीं उन्हें, बेकार है। उस हेमंत सोरेन बड़ा स्टैंड ले रहे हैं, वो कांग्रेस के अलाइज होने के बाद भी कांग्रेस, mamata banerjee तो विरोधी हैं, उनके सामने लड़ रही हैं, वो तो इसलिए कह रहे हैं कि यहाँ लड़ो मत लड़ो तुम मेरे सामने, मैं बीजेपी से निपट लूंगी।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
लेकिन वो तो वहां पे ऐसी स्थिति में कह रहे हैं कि जब उनके साथ मिलकर सरकार चल रही है, हेमंत सोरेन की तो।
हम्म।
तो उनका बयान तो बड़ा बयान है।
सही बात।
और अभी मुझे तो हेमंत सोरेन का कोई कल की जो परसों वाली मीटिंग है उसको लेकर भी कोई बड़ा स्टैंड मुझे दिखाई नहीं दिया। पहली बात तो लोगों को ये गलत फहमी है, दिल्ली में भी मेरे कुछ मीडिया साथी अभी प्रेस क्लब में मिले थे दो दिन पहले जब हमारी मुलाकात हुई थी, तो उन सब लोगों का कहना था कि बहुत बड़ी रैली होने वाली है, ये होगा, लाखों की भीड़ उमड़ेगी।
हम्म।
तो मुझे तो अभी इंफॉर्मेशन जो बिहार से मिल रही है वो ये मिल रही है कि किसी एसी हॉल में, एक किसी ऑडिटोरियम में, सभागार में ये मीटिंग होने जा रही है।
ना, ना, ना।
अभी किसी को श्योर नहीं है कौन आया क्या आया। और दूसरा समस्या सबसे बड़ी क्या है कि कोई मंच से अगर कुछ भी बोल देगा, सपोज कीजिए कोई किसी ने कुछ बात कह ली और उस बात के मतलब निकाल लिए गए, जो ये तथाकथित एकता बनने जा रही है उसके अगेंस्ट मतलब उसके कुछ निकल जाए, तो क्लोज मीटिंग होगी और उसके बाद आप देखना प्रेस ब्रीफिंग कराई जाएगी बाहर आके, बताएँगे कि इसमें ये तय हुआ और ये प्रस्ताव पास किया गया, फला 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 ये होगा, और ये कुछ नहीं होने जा रहा है।
हम्म। <laughs> हम्म। हम्म।
देखिए अभी तो उमर अब्दुल्ला ने कुछ दिन पहले बयान दे दिया था कि ये अरविंद केजरीवाल हमारे से कहीं का समर्थन मांग रहे, जब 370 हटाई जा रही थी जब तुम कहाँ थे, सारे चुप थे, कांग्रेसी भी चुप थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब तो पता लग रहा है, पता लगा, मुझे जानकारी मिली कि शायद फारूक अब्दुल्ला भी इस मीटिंग में आ रहे हैं, ये जानकारी आ रही है।
हम्म।
और देखिए ये जो एक बात बता दूँ मैं इसमें, इस मीटिंग के बारे में, इस मीटिंग का अगर कोई ग्रुप फोटो आता है, वो जो हाथ उठाने वाला है, और उसमें अगर राहुल गांधी और केजरीवाल एक साथ हाथ उठाए हुए नजर आते हैं, तो समझ लीजिए कि ये विपक्षी एकता बिल्कुल खत्म है, इसका कोई आधार है नहीं।
आ, आ, हम्म। हम्म।
ये नैतिक रूप से इस, इसलिए, इसलिए नहीं है क्योंकि ये एक, एक दूसरे के लिए वो जो हाथ उठाने का नाटक कर रहे हैं, बीजेपी को तो इसका बड़ा एड छपवाना चाहिए आधे पेज का अखबारों में कि ये देखिए विपक्षी एकता किस तरह की एकता है, ये इसके खिलाफ, ये उसके खिलाफ, वो उसके खिलाफ, वहाँ पे उसके खिलाफ लड़ रहा है।
क्यों? <laughs> अच्छा।
तो ये तो केवल एक नौटंकी है, दिखावा है। अगर बीजेपी के पास अपना नेटवर्क है तो इसका प्र-, प्रचार करे कि देखिए बंद कमरे में मीटिंग हो रही है और क्या इसका प्रारूप सामने नजर आ रहा है, क्या बताया जा रहा है बाहर। इसमें क्या है कि अब की बार पहली बार ऐसा हो रहा है, हालाँकि एक दो बार पहले भी नाइन्टीज में भी ये कोशिश हुई है कि कांग्रेस और बीजेपी के अलावा एक थर्ड फ्रंट बनाने की वहाँ कोशिश हुई थी, और इसमें शुरुआत हनुमान बेनीवाल कर चुके हैं, जो जाट नेता हैं वहाँ के, नागौर के सांसद हैं, वो इसकी शुरुआत लगभग छह महीने पहले कर चुके हैं।
हम्म। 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 हम्म।
उन्होंने सचिन पायलट को छह महीने पहले ऑफर दी थी कि आप हमारे साथ आ जाओ, लेकिन वो चूँकि एक, एक लोकसभा सांसद और दो तीन उनके विधायक हैं, छोटी सी पार्टी चलाते हैं, तो सचिन पायलट तो बड़े नेता हैं, वो छोटी पार्टी में कैसे जाएँगे।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 हम्म।
लेकिन अगर अरविंद केजरीवाल उन्हें ऑफर देते हैं कि साहब हम सीएम आपको बनाएँगे, आप अलायंस में आ जाओ, तो फिर इनके लिए इससे बड़ा लालच और कुछ नहीं हो सकता सचिन पायलट के लिए।
हम्म। हाँ, भी हो जाएगा।
आ भी गए तो सीएम नहीं बनेंगे 2028 तक, कम से कम 2028 में हो सकते हैं, इस बार तो बनेंगे नहीं, ठीक है।
निसंदेह। ना, ना। हम्म।
और कांग्रेस में अगर कांग्रेस की सरकार भी आती है तो अशोक गहलोत नहीं इनको बनने देंगे सीएम, ये भी तय मान लीजिए।
हम्म। हम्म।
तो सचिन पायलट के पास तो सबसे बड़ा ऑप्शन क्या है उनका, तो मुद्दा ही यही है कि सीएम मुझे बनना है। तो अगर वो इन्हें ऑफ़र कर देते हैं कि हम आपको सीएम कैंडिडेट बन रखेंगे अपना, हो सकता है कि ये अलायंस हो जाए।
हम्म।
और इस अलायंस से अगर ये होता है तो दिक्कत तो इसमें भाजपा को भी होगी, कांग्रेस को भी। गुर्जरों के बड़े नेता हैं और हनुमान बेनीवाल जो है वो जाटों के बड़े नेता हैं। और इनकी लगभग 30-35 सीटों पर अच्छी खासी प्रेजेंस है वहाँ पर इन वोटर्स की।
हाँ, हाँ। हम्म, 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 हम्म। तो, तो फिर
तो लोग ये जानना चाहते हैं कि अभी जो विपक्ष के नेता एक जगह बैठ रहे हैं और ये पहली मीटिंग हो रही है चूँकि 2024 से पहले, तो सबकी नजर इसे इस बात को लेकर है कि इसमें इसका प्रारूप क्या है, ये किस लेवल पे हो रही है, क्या सिर्फ इसमें आ, अंदर खाने एक बार लोगों के सामने कि जिसे कहते हैं कि विपक्षी एकता के नाम पर फेस सेविंग के साहब चलिए हम एक बार बैठे तो सारे मिलके, लेकिन इसके बारे में इसके बाद एक स्टैंड लेना और इसके बाद अगर मैं तो इसके बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी इसकी ब्रीफिंग के लिए उस पर उस पर ज्यादा मुझे नजर रहेगी कि उसमें जो इसका जो घोषणा पत्र यहाँ से जारी किया जाता है या जो भी यहाँ से ऐलान किया जाता है इस इससे उसके मुख्य बिंदु क्या होंगे।
हाँ, पहली मीटिंग है। हम्म। हम्म, उसी का मैं भी वेट कर रहा हूँ। हम्म।
अगर उस बिंदु में ये स्पष्ट कर देते हैं कि कांग्रेस अपनी यहाँ पर सीट छोड़ने के लिए तैयार है या समाजवादी पार्टी ये करने के लिए तैयार है, नीतीश ये करेंगे वो करेंगे, अगर कुछ ऐसा इसका आउटकम निकल के सामने आता है तब तो ये कुछ इसका आधार बनता है, वरना तो मुझे नहीं लगता कि इससे कल तेईस तारीख वाली मीटिंग से कोई विपक्ष की एकता का कोई शक्ल लेता हुआ नजर ये आ रहा है।
हम्म। कोई इसका
विपक्षी एकता मुझे नहीं लगता इसका। संपूर्ण विपक्षी एकता तो संभव नहीं है, असंभव सा है ये तो। जब भी जब कभी भी इस तरह के अलायंस बने हैं तो कुछ ना कुछ लोग तो उसमें छूट ही जाते हैं।
हम्म। हम्म।
और जहां तक बीजू जनता दल का है तो उनका तो स्टैंड रहा है हमेशा से कि बीजेपी कांग्रेस दोनों से समान दूरी बनाकर रखनी है, क्योंकि उनके तो दोनों ही वहां पर विरोधी रहे हैं लंबे समय तक, दोनों से ही फाइट करते रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी ओर जगन मोहन रेड्डी के सामने समस्या क्या है, अभी जैसे पिछले दिनों एक रिपोर्ट आई थी कि जगन मोहन मोहन रेड्डी जो है वो इस देश के सबसे अमीर सीएम है, 500 कुछ करोड़ रुपए की तो उनकी संपत्ति का विवरण उसमें आया था मीडिया के माध्यम से।
हम्म। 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 हम्म।
और जगन मोहन रेड्डी को अब थोड़ा सा डर लगने लगा है चंद्रबाबू नायडू से।
हम्म।
चंद्रबाबू नायडू अभी मुलाकात करके आए अमित शाह नड्डा से, दिल्ली आए थे वो, अभी मीटिंग नहीं हुआ।
हम्म। हम्म, हम्म।
मोदी जी से अभी कोई मीटिंग नहीं हुई, मोदी जी से दोनों में से अभी किसी की मीटिंग नहीं हुई। अभी दो तीन महीने पहले जगन भी आए थे दिल्ली में मिलने के लिए, इन्होंने अमित शाह से भी मिला था और उन्होंने अमित शाह से ये कहा था कि ये जो एक घोटाला चल रहा है वहां पे, उनकी जो रामोजी राव फिल्म सिटी वाले हैं, उनके उनकी अखबार को ईनाडु अखबार के संबंधी एक कंपनी का, कि उन्होंने उसको कहा था कि आप इसमें ईडी की और इनकम टैक्स की जांच कराओ।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
अमित शाह से अमित शाह से ये कहा था जगन मोहन रेड्डी ने, लेकिन अमित शाह ने उनकी सुनी नहीं, चुप रहे वो बिल्कुल।
ओके। हम्म।
इसी तरह से तेलुगु देशम ये गए थे उनके खिलाफ, उन्होंने कहा कि भाई आप हमारे से हाँ कर लो और हम सब मिलके इसे हरा देंगे जगन मोहन रेड्डी को।
तो अभी मानसून सेशन तक ये मामला ठंडा है।
हम्म।
मानसून सेशन में वो जो बिल है वो पास कराना है, जो दिल्ली वाला है, और वो इस जो ये तेईस वाली मीटिंग आपके यहाँ होगी, ये उसका अग्नि परीक्षा है।
हम्म। हम्म।
अगर हिम्मत है, सही मानों में एकता है, तो उसे रोक के दिखा दो। पहले से क्यों बीजेपी के खाते में मान रहे हो भाई? जगन मोहन रेड्डी ने तो कहा नहीं कि मैं बीजेपी का समर्थन करूंगा। आप जाओ, संपर्क तो करो, ये संपर्क ही नहीं कर रहे हैं उससे। और बीजेपी निश्चित रूप से वहां समझौता करेगी टीडीपी के साथ। मैं बताता हूं, जगन मोहन रेड्डी के कार्यकाल में पिछले पांच साल में सबसे ज्यादा धर्मांतरण हुआ है यहाँ पे आंध्र क्रिश्चियन टुवर्ड्स क्रिश्चियनिटी, मतलब हिंदुओं से ईसाई बनाने का जबरदस्त हुआ है।
हम्म हम्म। हम्म।
और आपको पता है कि धर्मांतरण जो है आरएसएस और बीजेपी के कोर एजेंडे में चार पांच बिंदुओं में से एक है, उस उसके अगेंस्ट है, एक प्रमुख है।
हम्म जबरदस्त हुआ। हाँ, एक रहता है। हाँ।
तो जगन मोहन रेड्डी के साथ मॉरली बीजेपी कभी नहीं जा सकती, नेवर।
हम्म। हम्म नेवर।
वहां तो उन्हें उनका विरोध करना ही करना है। बिल्कुल टीडीपी से मुझे लगता है कि अब नहीं होगा तो लोकसभा चुनाव के साथ ही विधानसभा चुनाव होंगे आंध्र प्रदेश के, उस समय हो जाएगा। अभी बीजेपी तेलंगाना का एश्योरेंस नहीं देना चाहती चंद्रबाबू नायडू को, वो दोनों जगह मांग रहे हैं, लेकिन बीजेपी को लग रहा है कि तेलंगाना में हम अकेले ही निपट लेंगे, एश्योरेंस नहीं देना चाहते।
हाँ। अच्छा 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 अच्छा।
तेलंगाना का चुनाव जैसे ही आएगा उसका जो नतीजे आएंगे वो उसी पे हाँ या ना टिकी है टीडीपी की, उसी के बाद हाँ हो जाएगी। नमस्कार, जय श्री राम।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।